प्यारे विद्यार्थियों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Golden Pathshala में। दोस्तों, राष्ट्रीय आयु योग्यता आधारित छात्रवृत्ति परीक्षा 2025 के लिए प्यारे विद्यार्थियों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Golden Pathshala में। दोस्तों, राष्ट्रीय आयु योग्यता आधारित छात्रवृत्ति परीक्षा 2025 के लिए हम लोग उत्तर प्रदेश NMMS EXAM 2023 का रियल प्रश्न पत्र सॉल्व कर रहे हैं। इसी श्रृंखला में ये आपका दूसरा वीडियो है। पहले वीडियो में हमने एक से लेकर तीस तक के मैट के प्रश्नों को सॉल्व किया था। आज की वीडियो में इकतीस से लेकर साठ तक के प्रश्नों को हल करेंगे। आप सभी लोग वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। प्यारे बच्चों, जो आपका previous year question paper होते हैं वो आपकी परीक्षा की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण होते हैं। कभी-कभी जो प्रश्न होते हैं सेम टू सेम पूछ लिए जाते हैं। तो आइए बच्चों, इकतीस नंबर क्वेश्चन को हल करते हैं। क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से आपका दिया गया है। यदि भाग का अर्थ गुणा, गुणा का अर्थ प्लस, प्लस का अर्थ माइनस, माइनस का अर्थ भाग, तो समीकरण का मान ज्ञात कीजिए। अब आप कॉपी और कलम लेकर बैठिएगा, पहले आप क्वेश्चन को हल कीजिएगा। ऐसे सवालों को हल करने के लिए आपको केवल सामान्य गणित आनी चाहिए और बॉडमास का नियम आपको आना चाहिए। तो एक सवाल आपको हम विस्तारपूर्वक समझाते हैं, इसको आप ध्यान से देखिएगा। तो बच्चों, सबसे पहले समीकरण में जो आपके अंक दिए गए हैं उनको लिख लीजिए। तो यहाँ पर देखो हमने सोलह, तीन, पाँच, दो और चार इस प्रकार से अंकों को लिख लिया है। अब ये काम तुमको परीक्षा हॉल में तुरंत पेंसिल से करना है। इसके बाद अब आप जो है चिन्हों को रखिए। तो पहला जो आपका चिन्ह दिया गया है समीकरण में वो आपका गुणा दिया गया है, लेकिन सवाल में गुणा को कुछ कहा जा रहा है। सवाल में गुणा को प्लस कहा जा रहा है। देखो यहाँ पर लिखा है गुणा का अर्थ प्लस है, तो गुणे की जगह पर आपको प्लस का निशान लगाना है। तो सोलह प्लस तीन हो जाएगा। इसके बाद जो है समीकरण में दूसरा वाला जो चिन्ह है वो प्लस दिया गया है, तो प्लस की जगह पर क्या यूज किया जा रहा है ये समझिए। तो प्लस का अर्थ माइनस है। यहाँ पर देखो लिखा है प्लस का अर्थ क्या है, माइनस, तो प्लस की जगह पर माइनस आपको लगा देना है। इसके बाद देखो तीसरा वाला जो निशान है माइनस है, और माइनस का अर्थ क्या है, माइनस का अर्थ यहाँ पर भाग दिया गया है, तो यहाँ पर आप भाग लगा दीजिए। इसके बाद लास्ट में जो आपका भाग का निशान लगा है, तो भाग के लिए क्या कहा जा रहा है या भाग का अर्थ क्या है ये देखो। समीकरण में पहले ही लिखा है, सवाल में पहले ही लिखा है भाग का अर्थ गुणा है, तो भाग की जगह पर गुणे का निशान लगाना है। अब आपका समीकरण बन गया, इसको आप हल कीजिए, बस आंसर आपका आ जाएगा। तो देखो सोलह और तीन हम ये जोड़ सकते हैं, तो सोलह और तीन कितना हुआ, उन्नीस हो गया।
माइनस यहाँ पर पाँच भाग दो लिखा है तो पाँच बटे दो लिख देंगे, गुणे का निशान चार, क्योंकि हमको पहले भाग करना होता है बाद में गुणा करना होता है। तो पहले इसको काट दीजिए, दो एक कम दो, दो दूनी चार, तो अगर हम पाँच और दो का गुणा कर देंगे तो दस आ जाएगा। तो उन्नीस माइनस दस, उन्नीस माइनस दस बराबर कितना हो जाएगा, नौ। तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन। तो इकतीस का बच्चों सही आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट। अगर सवाल समझ में आया हो तो पहले ही वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो इकतीस नंबर का फर्स्ट ऑप्शन सही है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। बत्तीस नंबर प्रश्न है, यदि प्लस का अर्थ भाग, भाग का अर्थ माइनस, माइनस का अर्थ गुणा और गुणे का अर्थ प्लस हो तो समीकरण का मान ज्ञात कीजिए। अब इस सवाल को अपनी कॉपी पर आप लिखिए और उसके बाद जो है हल कीजिए, बाद में आप इसका उत्तर देखिए। तो बत्तीस को आइए इसको भी हम हल करा देते हैं, बाकी के सवाल आपको करना है। तो इसको कैसे करेंगे, समीकरण में क्या करना है, सबसे पहले अंकों को लिख लेना है, बारह छः तीन दो आठ। अब इसके बाद जो है निशान को रखना है, तो प्लस देखो यहाँ पर पहले स्थान पर है, प्लस का अर्थ है भाग, तो प्लस की जगह पर भाग का निशान लगा दो। फिर कह रहा है भाग, तो भाग का अर्थ यहाँ पर माइनस से लिया जा रहा है, तो भाग की जगह पर माइनस लगा दो। इसके बाद माइनस लगा है तो माइनस का अर्थ गुणा है, तो माइनस का अर्थ गुणा लगा दो। इसके बाद गुणा, तो गुणा का अर्थ प्लस दिया गया है तो प्लस लगा दो। अब इसको हल कर लीजिए, तो छः का भाग बारह में लगा देंगे तो आपका छः दूनी बारह दो आ जाएगा, माइनस तीन का गुणा दो से कर देंगे तो तीन दूनी छः हो जाएगा, प्लस का आठ। अब यहाँ पर दो और आठ ये जुड़ जाएंगे तो आठ और दो कितना हुआ दस, और दस से अगर हम छः घटा देंगे तो आंसर आएगा आपका चार। तो इस प्रकार से कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर तीन इसका बिल्कुल सही जवाब है। जिन बच्चों ने तीसरा ऑप्शन दिया है एकदम आपका राइट आंसर है। तैंतीस नंबर क्या है, इस सवाल को हम नहीं बताएंगे, आपको अपने आप से करना है। तैंतीस नंबर क्वेश्चन कहता है कि यदि प्लस का अर्थ माइनस, माइनस का अर्थ गुणा, भाग का अर्थ प्लस और प्लस का अर्थ भाग, तो समीकरण का मान कितना होगा। ऑप्शन दिया गया है पाँच, बाईस, अड़तालीस और बत्तीस। जैसे हमने दो सवाल ऊपर हल किए हैं वैसे ही आपको करना है। तैंतीस का सही जवाब क्या हो जाएगा, चलिए बताइए, कमेंट कीजिए राइट आंसर क्या है।
तो इसका बच्चों सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, अड़तालीस इसका आंसर आएगा। जिन बच्चों ने सी ऑप्शन मतलब थर्ड ऑप्शन लगाया है उनका सही जवाब है। इसके बाद चौंतीस नंबर बच्चों प्रश्न दिया गया है, यदि गुणे का अर्थ भाग, माइनस का अर्थ गुणा, भाग का अर्थ प्लस और प्लस का अर्थ माइनस है तो समीकरण का मान ज्ञात कीजिए। यहाँ पर केवल ब्रैकेट आ गया है तो इससे घबराना नहीं है, क्वेश्चन को सॉल्व करना है बस। तो आइए देख लेते हैं, इसको हम हल करा देते हैं। तो इसमें देखो पहले वही काम करना है, अंकों को लिख लीजिए तीन, पंद्रह, उन्नीस और ये ब्रैकेट के अंदर है आठ और छः। अब यहाँ पर क्या करना है, आपको निशान भर लेने हैं। माइनस, माइनस का अर्थ है गुणा, सवाल में दिया गया तो यहाँ पर गुणे लगाना है। भाग का अर्थ है प्लस, यहाँ भाग का अर्थ देखो प्लस से लगाया जा रहा है तो प्लस कर देंगे। इसके बाद गुणे का अर्थ क्या है, गुणे का अर्थ है भाग भैया, तो यहाँ पर आपको लगाना है भाग। इसके बाद कह रहा है समीकरण में चौथा जो निशान है वो प्लस का है, तो प्लस की जगह पर माइनस कर रहा है, तो प्लस की जगह माइनस कर दीजिए। अब हल कर लीजिए। देखो पंद्रह का पहले तीन से गुणा कर देंगे तो पंद्रह तिया पैंतालीस आ जाएगा, ये आपका हो जाएगा पैंतालीस और प्लस उन्नीस। पैंतालीस और उन्नीस अगर हम जोड़ देंगे तो नौ पाँच चौदह के चार और चार एक पाँच एक छः, चौंसठ, चौंसठ। इसके बाद भाग आपका आ जाएगा आठ और माइनस के छः, तो आठ को चौंसठ से अगर हम भाग कर देते हैं, चौंसठ को आठ से भाग कर देंगे तो आएगा आठ नहीं चौंसठ, आठ आ जाएगा और <clears throat> सॉरी माइनस के छः, तो आठ से अगर हम छः कर देंगे तो आपका बचेगा दो। तो इस हिसाब से ऑप्शन नंबर आपका कौन सा सही हो जाएगा, दूसरा ऑप्शन आपका सही हो जाएगा क्वेश्चन नंबर चौंतीस में। तो चौंतीस का बिल्कुल सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन नंबर पैंतीस दिया गया है और इसका सही जवाब क्या है आप लोग कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए। चलिए गुणे का अर्थ प्लस, प्लस का अर्थ भाग, माइनस का अर्थ गुणा और भाग का अर्थ माइनस, तो समीकरण का मान क्या होगा। चलिए पैंतीस का सही जवाब बच्चों क्या है कमेंट में लिख दीजिए। तो पैंतीस का बच्चों सही आंसर हो जाएगा option number B, B option आपका सही जवाब आ रहा है। चलिए सात सही दो बटा पाँच इसका आंसर आएगा और सात सही दो बटा पाँच का मतलब जानते हो क्या हुआ है, पाँच सते पैंतीस और दो सैंतीस बटा पाँच आएगा आंसर। तो इसको हल कीजिएगा, आंसर आ जाएगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। छत्तीस नंबर क्वेश्चन, यदि गुणे का अर्थ माइनस, प्लस का अर्थ भाग, माइनस का अर्थ गुणा, भाग का अर्थ प्लस हो तो समीकरण का मान ज्ञात कीजिए। तो छत्तीस का सही आंसर क्या है आप लोग बता दीजिए भाई। एक सौ नब्बे आंसर आएगा, एक सौ अस्सी आएगा, माइनस नब्बे आएगा या माइनस साठ आएगा। तो छत्तीस का सही जवाब क्या है, चलिए भाई फटाफट आंसर दीजिए। तो छत्तीस का सही आंसर बच्चों आ रहा है ऑप्शन नंबर डी, माइनस का साठ इसमें जो है आंसर आएगा। आप लोग ट्राई कीजिएगा, अगर सवाल समझ में आया है तो बताइएगा, नहीं आया है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। सैंतीस नंबर बच्चों प्रश्न दिया गया है, यदि ए बराबर छब्बीस और सन बराबर सत्ताईस तब कैट बराबर ज्ञात करना है क्या होगा। अब यहाँ से आपके कोडिंग डिकोडिंग संबंधित प्रश्न दिए गए हैं। तो इसका बच्चों सही आंसर क्या होगा, चौबीस, सत्ताईस, सत्तावन या फिर अट्ठावन। तो यहाँ पर अगर आप थोड़ा सा देखेंगे ए बराबर छब्बीस दिया गया है, यानी ए जो है वो जेड का उल्टा होता है और जेड का जो नंबर होता है वो छब्बीस होता है, ठीक। तो ए का जो उल्टा है वो छब्बीस लिखा गया है। तो इसी प्रकार से सन को देख लेते हैं। तो सन में क्या है भाई, सन एस का जो उल्टा अक्षर हो जाएगा वो हो जाता है एच, और एच का जो क्रमांक होता है वो आठ होता है। और यू का उल्टा अगर देखेंगे तो यू का उल्टा आपका बनेगा एफ, तो एफ का जो क्रमांक होगा वो छः हो जाएगा। एन का जो उल्टा होगा वो एम हो जाता है और एम का क्रमांक होता है तेरह। अगर इन सबको हम जोड़ देते हैं तो आपका आ जाएगा सत्ताईस। तो सेम यही काम आपको कैट में भी करना है। तो कैट के हिसाब से आपका सी का जो उल्टा हो जाएगा वो आपका हो जाएगा बच्चों चौबीस, चौबीस, ए का उल्टा आपका छब्बीस दिया ही गया है और टी का उल्टा हो जाएगा बच्चों सात। तो इस प्रकार से अगर इन सबको जोड़ देंगे तो आंसर आपका आ जाएगा बच्चों सत्तावन। अब ये काम आपको सबसे पहले जैसे ही आपको पेपर मिले तो आप अल्फ़ाबेट लिखिएगा ए से लेकर जेड तक, उनके क्रमांक लिख दीजिएगा ताकि उल्टा और सीधा अक्षर आपको जैसे ही कोडिंग या डिकोडिंग या आपका सादृश्यता परीक्षण या कभी-कभी पूछ लेता है आपका वर्गीकरण में भी ऐसे प्रश्न आ जाते हैं, तो उन पे सब में ये काम करेगा तो पहले आपको लिख लेना है, ठीक। इसके बाद आप बना लीजिएगा, अगर याद है तो अच्छी बात है। अड़तीस नंबर क्वेश्चन बच्चों दिया गया है, यदि एक निश्चित भाषा में कैरम को B Z Q Q N L के रूप में कोडित किया जाता है तो किस शब्द को हाउस के रूप में कोडित किया जाएगा।
अब इन दो शब्दों में पहले आप संबंध देखिए क्या बनाया गया है, उसी के हिसाब से हाउस को कैसे कोडित किया गया है ये भी आपको देखना है। तो यहाँ पर देखो बच्चों, पहले शब्द का जो पहला अक्षर है वो दूसरे शब्द के पहले अक्षर से संबंध इसका देखिए। तो सी के बाद बी हो गया, अर्थात एक माइनस हुआ, अर्थात एक अंक पहले वाला अक्षर लिखा है। ए के बाद आपका जेड हुआ है तो एक माइनस हुआ है। और लास्ट वाला अक्षर अगर एम देखो तो एम से जो है एक अक्षर पहले वाला एल लिखा हुआ है, मतलब एक एक माइनस हुआ है, ये हमको जानकारी मिलती है। अब इसके बाद जो है हाउस को किस शब्द के रूप में कोड किया गया है, तो वो शब्द पहले वाला होगा। हाउस के मतलब कैरम के स्थान पर जो शब्द आएगा पहले वो आपको देखना है। तो देखो हाउस के जो यहाँ पर कोडित किया होगा एच माइनस वन किया होगा तब एच आया होगा, तो इसका मतलब है कि एच से एक प्लस वाला अक्षर ले लीजिए, तो एच के बाद आई आएगा, है ना, तो आई यहाँ पर लिखा होगा, तभी तो आई से एक माइनस करेंगे तो एच हो जाएगा। अब इसके बाद जो है इसी प्रकार से ओ के बाद वाला एक अक्षर ले लीजिए, तो पी के बाद ओ आता है, ए ओ के बाद पी आता है, तो पी पहले आप यहाँ पर लिख देंगे, तो पी से एक माइनस कर देंगे ओ आ जाएगा। तो ऐसे ही आपका यू से संबंध रखेगा वी, तो पहला ऑप्शन आपका सही जवाब बच्चों हो जाएगा इस हिसाब से। तो ऐसे ही आपको समझ लेना है अपने हिसाब से। उनतालीस नंबर क्वेश्चन बच्चों आपका दिया गया है, यदि पैंट को अठहत्तर सॉरी चौहत्तर एक सौ अट्ठाईस के रूप में और एक्सेल को तिरानवे पाँच सौ छियानवे के रूप में कोडित किया जाता है तो एक्सेप्ट को कैसे इनकोड करेंगे। चलिए इसको आप देखिए कैसे आपका जो है कोड किया गया है उनतालीस नंबर का। चलिए उनतालीस का बच्चों सही आंसर क्या है बता दीजिए। तो इसका बच्चों देखो कैसे क्या किया गया है। यहाँ पर देखो पी को जो है सात लिखा जा रहा है, पी को सात लिखा जा रहा है, ए को चार लिखा जा रहा है और आई को जो है एक लिखा जा रहा है और एन को जो है दो लिखा जा रहा है और टी को आठ लिखा जा रहा है। ठीक, तो ऐसे जो है आपका लिखा जा रहा है, उसी हिसाब से एक्सेल एक्सेप्ट को क्या लिखा ऐसे लिखा जाएगा। तो देखो यहाँ पर इसमें भी आप कर लो, ई को नौ लिखा जाएगा, एक्स को तीन लिखा जाएगा, सी को पाँच लिखा जाएगा और ई को नौ लिखा जाएगा, एल को छः लिखा जाएगा। तो ऐसे ही जो भी अक्षर आपके यहाँ पर दिए गए हैं आप इनसे अक्षर ले लीजिए। तो ए को क्या लिखा जा रहा है, तो यहाँ पर देखो ए को चार लिखा जा रहा, तो ए का जो हो जाएगा चार हो जाएगा। तो पहले चार आना चाहिए, पहला ऑप्शन आपका सही बन रहा है, लेकिन आप चेक कर लीजिए। देखो सी सी को क्या लिखा जा रहा है, तो सी बच्चों यहाँ पर है दूसरे वाले अक्षर में, और तीसरा अक्षर है तो ई को पाँच लिखा जा रहा है। तो ई को पाँच, सॉरी सी को पाँच लिखा जा रहा है, तो चार के बाद पाँच आएगा, डबल सी है तो डबल पाँच आएगा। तो यहाँ पर भी डबल पाँच है, इसका मतलब है पहला ऑप्शन ही आपका सही जवाब हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर चालीस करते हैं। <clears throat> तो इसमें बच्चों लिखा है ई बराबर पाँच, तो पेन बराबर पैंतीस, तो पेज बराबर क्या होगा। अब ई जो है, ई का जो क्रमांक होता है वो पाँच ही होता है। तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पर जो पी ई एन लिखा है इनके क्रमांक में ही कुछ किया गया है तो पैंतीस आया है। तो कर लेते हैं इसको भी, इसका आंसर क्या है आप लोग कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए। हालांकि इसको हमने प्रैक्टिस सेट के माध्यम से हल कराया है प्रश्न को, लेकिन यहाँ भी आपको समझाना औचित्य बनता है। तो बच्चों पी का जो क्रमांक है वो सोलह है, पी का सोलह है, ई का पाँच है और एन का आपका हो जाता है चौदह। अगर इन सबको जोड़ देते हैं तो आपका आ जाता है पैंतीस। कितना आ जाता है? पैंतीस आ जाता है। इन सबको जोड़ देंगे तो पैंतीस आ जाएगा। तो सेम इसी प्रकार से आपको कर लेना है पेज को। तो पेज के जितने अक्षर आपके लिखे हैं इनके क्रमांक लिखना है और जोड़ देना है। तो आंसर आपका आ जाएगा बच्चों उनतीस, जो कि ऑप्शन नंबर सी में दिया गया है, यानी थर्ड ऑप्शन आपका बच्चों सही जवाब हो जाएगा। इकतालीस नंबर क्वेश्चन आप लोग कीजिए, सही आंसर क्या है। एक निश्चित कोड भाषा में रैन को इस इन अक्षरों से लिखा जा रहा है, मोर को इस अक्षर से लिखा जाता है, तो उसी कोड भाषा में रीमैन को कैसे लिखा जाएगा। तो अब यहाँ पर आपको ध्यान देना है बस थोड़ा सा। यहाँ पर देखो आर को पहले अक्षर को पहले शब्द को दूसरे शब्द से रिलेट करना है। आर को आठ लिखा जाएगा, ए को डॉलर से लिखा जाएगा, आई को प्रतिशत से लिखा जाएगा, एन को छः से लिखा जाएगा, बस और कुछ नहीं है। यहाँ पर एम को सात से, ओ को हच से, आर को आठ से, ई को एट द रेट से, ठीक। अब ऐसे ही आप जो है रीमैन को लिख लीजिए। तो आर को किससे लिखा जा रहा, तो आर को, आर यहाँ पर देखो आर को आठ, तो पहले आपका आठ हो जाएगा, फिर री ई आया है तो ई को देख लीजिए, ई को एट द रेट, तो आठ के बाद एट द रेट आ जाएगा, फिर आपका जो है एम आ जाएगा, तो एम को सात, एम को सात, तो साफ साफ दिख रहा है ऑप्शन नंबर चार आपका बन रहा है, आगे हल करने की ज़रूरत नहीं है, ऑप्शन नंबर फोर आपका सही जवाब हो जाएगा। ऐसे ही बयालीस नंबर क्वेश्चन आप लोग कीजिए। यदि एक निश्चित कोड भाषा में एल यू टी ई को एम यू टी ई लिखा जाता है और एफ ए टी ई को जी ए टी ई लिखा जाता है, तो उसी कोड भाषा में ब्लू को कैसे लिखा जाएगा।
चलिए बयालीस का बच्चों सही आंसर क्या है आप लोग बता दीजिए, सही जवाब क्या है। चलिए यहाँ पर अगर आप देखें तो एल के बाद देखो एल यू टी ई, तो यू टी ई इसमें चेंज नहीं है, केवल एल के बाद एम आ गया है, एक प्लस किया गया है, बाकी U T E U T E same दिया गया है। फैट, फैट लिखा है और गेट लिखा है, तो इसमें एफ के बाद जी आ गया है, एक प्लस हुआ है, और A T E A T E आपका सेम है। तो उसी प्रकार से ब्लू कर देंगे तो बी के बाद सी आता है और बाकी एल यू ई आप ऐसे लिख दीजिए, तो आंसर नंबर आपका फर्स्ट हो जाएगा, option first is the right answer. चलिए बयालीस नंबर में तैंतालीस का बच्चों सही आंसर क्या है। एक निश्चित कोड भाषा में रोड शब्द को डब्ल्यू टी एफ आई के रूप में कोडित किया जाता है, तो कोडिंग के समान नियम का पालन करते हुए जी जे एफ वाई के कोड के लिए शब्द क्या होना चाहिए। तो इसमें बच्चों आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बीट लिखा जाएगा, ऑप्शन नंबर थर्ड इसका सही जवाब है। इसमें करा क्या गया है, यहाँ पर पाँच प्लस किया गया है, आर के बाद पाँच प्लस किया गया है, ओ के बाद पाँच प्लस किया गया है, ये आपके अक्षर यहाँ पर लिखे गए हैं पाँच प्लस प्लस करके, तो ऐसे ही आप कर लीजिएगा। इसके बाद बच्चों जो प्रश्न दिए गए हैं वो अशाब्दिक तर्क शक्ति संबंधित प्रश्न है। चवालीस से लेकर तिरपन तक के दिए गए प्रश्न आकृतियों पर आधारित प्रश्न दिए गए हैं। इसमें लिखा कि चौथी आकृति का स्थान रिक्त है जिसमें प्रश्नवाचक चिन्ह से दर्शाया गया है। समस-, प्रत्येक समस्या आकृति के सामने चार उत्तर आकृतियाँ दी गई हैं। सही उत्तर आकृति को ज्ञात करके जो है आपको उसके सामने वाला गोला कलर करना है। तो चवालीस नंबर का जो समस्या आकृति दी गई है आप देखिए और राइट आंसर क्या है आप लोग बताइएगा। यहाँ पर देखो जो आपकी समस्या आकृति दी गई है वो ये है और उत्तर आकृति इधर दी गई है। ये आपकी समस्या आकृति है और इधर आपकी उत्तर आकृति दी गई है। तो बताइए सही आंसर क्या हो जाएगा। यहाँ पर देखो खड़ी लाइनें हैं चार, पड़ी लाइनें हैं तीन। फिर नेक्स्ट में आपका खड़ी लाइनें हो गई तीन, पड़ी लाइनें हो गई दो, फिर खड़ी लाइनें दो, पड़ी लाइन एक, मतलब एक लाइन ऊपर एक लाइन नीचे वाली कम हो रही है। तो अगला जो है आपका आएगा वो क्या होगा, ऑप्शन नंबर इसका थर्ड बच्चों सही जवाब है। जिन बच्चों ने तीसरा ऑप्शन सही जवाब दिया है बिल्कुल सही जवाब दिया है, चवालीस का तीसरा सही जवाब हो जाएगा। चलिए इसके बाद पैंतालीस नंबर क्वेश्चन कीजिए, राइट आंसर क्या होगा। समस्या आकृति ये दी गई है और उत्तर आकृतियाँ इधर दी गई हैं। चलिए बताइए पैंतालीस का सही जवाब क्या हो जाएगा।
पैंतालीस का सही जवाब बच्चों हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी आपका सही है। जिन बच्चों ने बी ऑप्शन दिया है उनका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर देखो पंचभुज था, पंचभुज के बाद ये पंचभुज इधर ही रहा, उल्टा हो गया, लेकिन बिंदु इनके कोने पर आ गए हैं। यहाँ पर आपका स्टार बना हुआ है तो स्टार के जो बिंदु होंगे, स्टार के जो कोने होंगे उन पर बिंदु आ जाएंगे। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो। इसके बाद जो प्रश्न, प्रश्न नंबर छियालीस दिया गया है, इसमें बताइए सही आंसर क्या है। तो प्रश्न छियालीस का बच्चों राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। जिन बच्चों ने बी ऑप्शन मतलब दूसरा ऑप्शन सही किया है उनका राइट आंसर है। सैंतालीस नंबर के लिए समस्या आकृति दी गई है और इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, आप लोग इसका कमेंट सेक्शन में आंसर लिखिएगा। तो सैंतालीस का बच्चों सही आंसर है ऑप्शन नंबर तीन। तीन ऑप्शन जिन्होंने दिया है उनका सही है। अड़तालीस नंबर का राइट आंसर क्या हो जाएगा? चलिए अड़तालीस का बच्चों सही आंसर क्या हो जाएगा? अड़तालीस का राइट आंसर है, चलिए ऑप्शन नंबर आपका सही जवाब है ए ऑप्शन। चलिए ए ऑप्शन आपका सही जवाब बच्चों हो जाएगा। पहला ऑप्शन जिन बच्चों ने दिया है उनका राइट है। उनचास नंबर में कर लेते हैं तो उनचास का सही आंसर क्या हो जाएगा? उनचास का बच्चों राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। चलिए बी मतलब दूसरा ऑप्शन आपका सही जवाब है। पचास नंबर क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से दिया गया है। पचास के लिए कमेंट कीजिए, पहले त्रिभुज फिर वर्ग फिर पंचभुज, तो अगला खटभुज आ जाएगा। ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही जवाब हो जाएगा। पचास का पहला ऑप्शन जिन बच्चों ने दिया है सही है। चलिए इक्यावन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इक्यावन का बच्चों सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी। चलिए ऑप्शन नंबर बी मतलब दूसरा ऑप्शन बच्चों सही जवाब हो जाएगा। इसके बाद बावन नंबर क्वेश्चन दिया गया है, समस्या आकृति कुछ इस प्रकार से दी गई है और इसका सही आंसर क्या हो जाएगा बावन नंबर में। तो प्रश्न आकृति बावन में जो सही आंसर है वो ऑप्शन नंबर बी है, दूसरा ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। तिरपन नंबर क्वेश्चन अशाब्दिक तर्क शक्ति का लास्ट प्रश्न है। तिरपन का सही आंसर क्या हो जाएगा? चलिए तिरपन का बच्चों ए ऑप्शन सही है, यानी पहला ऑप्शन आपका सही जवाब हो जाएगा। हमने इन प्रश्नों को बहुत ही विस्तार पूर्वक समझाया हुआ है। अगर आप प्लेलिस्ट देखेंगे तो जो आपकी 2025 की प्लेलिस्ट बनी है, उसमें हमने पढ़ा दिया है इन प्रश्नों को अशाब्दिक तर्कशक्ति के रूप में प्रश्नों को। इसके बाद निर्देश प्रश्न संख्या चौवन से लेकर इकसठ के लिए दिया गया है। एक विशेष नियम से चित्रों में दी गई संख्याएँ हैं। एक संख्या का स्थान रिक्त है जिसे प्रश्न चिन्ह से दर्शाया गया है। रिक्त स्थान के लिए दिए गए चार विकल्पों में सही विकल्प खोजिए और संख्या के उत्तर पत्रक पर उचित प्रश्न संख्या के सामने वाला गोला कलर कीजिए। तो चौवन का बच्चों राइट आंसर क्या है, आप लोग कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए। चलो बताओ भाई सही आंसर क्या है चौवन का बताइए। लुप्त संख्या वाले प्रश्न हैं। सी के सोलह नौ जे आर, ऐसे ओ एस चौबीस उन्नीस टी एक्स। तो चौवन का राइट आंसर क्या है? चलिए तो चौवन का बच्चों ऑप्शन नंबर बीस में आ रहा है, यानी इक्कीस और चौदह जो है यहाँ पर भरा जाएगा। अब इसमें किया क्या गया है ये भी आप लोग जो है देख लीजिए। किया क्या गया है, सी का जो मान होता है वो तीन होता है और के का ग्यारह होता है। सी का कितना होता है, सी का होता है तीन, सॉरी यहाँ पर लिखेंगे सी का जो होता है बच्चों तीन होता है और के का होता है ग्यारह। ग्यारह और तीन अगर हम जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा चौदह, ग्यारह तीन चौदह हो जाएगा। और चौदह को दो से भाग करके दो जोड़ दिया गया है, चौदह को दो से भाग करके दो जोड़ दिया गया। दो से भाग करेंगे तो आ जाएगा सात और सात में दो जोड़ देंगे तो हो जाएगा नौ। तो ये नौ जो है आपका यहाँ पर लिखा गया है, ठीक। उसी प्रकार से जे आर में क्या किया गया, जे आर के स्थानीय मानों को जोड़ करके दो से भाग करके दो जोड़ दिया गया है, तो यहाँ पर आपका सोलह आ जाएगा, ठीक भैया। तो ये आपका लंबा प्रोसेस है, इसको पेंसिल से आप कीजिएगा, ऐसे ही आपका आंसर आ जाएगा। पचपन नंबर का राइट आंसर बच्चों क्या है, बारह अट्ठारह तीस जो है दिए गए हैं ऊपर, नीचे छः दिया गया है। तो बावन पचपन का राइट आंसर क्या है, चलिए पचपन का बच्चों राइट आंसर है ऑप्शन नंबर, चलिए बी ऑप्शन बच्चों इसमें सही है, नौ आपका सही आंसर होगा। इसमें बताया जा रहा है कि छः से जो संख्याएँ दी गई हैं, ये जो नीचे संख्या छः दी गई है इससे ये बारह भी विभाज्य है, अट्ठारह भी विभाज्य है और तीस भी विभाज्य है। इसी प्रकार से आठ से सोलह, आठ से बत्तीस, आठ से चालीस विभाज्य है। तो ऐसी संख्या ढूंढना है जो छत्तीस, अट्ठारह और सत्ताईस को विभाजित कर दे, तो नौ ऐसी संख्या है, ऑप्शन नंबर दो आपका सही जवाब हो जाएगा। चलिए छप्पन नंबर क्वेश्चन का सही आंसर क्या है बताइए। नौ सौ सोलह, तीन और चार दिया गया है, तो यहाँ पर बच्चों दूर से दिखाई दे रहा है, तीन का स्क्वायर कर दो नौ, चार का स्क्वायर कर दो सोलह, दो का स्क्वायर करो चार, तीन का स्क्वायर नौ, ऐसे ही एक का स्क्वायर एक और पाँच का स्क्वायर पच्चीस। तो एक सौ पच्चीस आपका आंसर आएगा। पहला ऑप्शन इसका सही है छप्पन नंबर में। कुछ ऐसे सवाल बच्चों मिल जाएंगे जो आपको देखते ही सवाल बन जाएंगे। तो ऐसा नहीं है कि क्वेश्चन जो है ज़्यादा कठिन आते हैं, बहुत सारे सवाल ऐसे आते हैं जो आप जो है देखकर ही तुरंत आंसर बता देंगे। सत्तावन नंबर बच्चों प्रश्न दिया गया है और इसका सही आंसर क्या है आप लोग कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए। तो इसका बच्चों सही आंसर आ रहा है ऑप्शन नंबर दो, पंद्रह जो है आपका राइट आंसर होगा। अब इसमें किया क्या गया है, जो आपकी ऊपर की संख्याएं दी गई इनको जोड़ा गया है और उसको सात से भाग कर दिया गया है। तो पच्चीस और सत्रह जोड़ देंगे तो आपका आ जाएगा बयालीस, बयालीस को सात से भाग करेंगे तो आपका आ जाएगा सात छंग बयालीस छः, जो कि यहाँ पर लिखी गई है संख्या। इसी प्रकार से अगर हम अड़तीस और अट्ठारह को जोड़ देते हैं तो ये आपका बन जाएगा अड़तीस और प्लस अट्ठारह, ये बनेगा छप्पन, और छप्पन को अगर हम सात से भाग कर देते हैं तो सतवट है छप्पन आपका आठ आ जाएगा। तो ऐसे ही इसमें आप करेंगे तो पंद्रह आपका राइट आंसर हो जाएगा। नवासी और सोलह अगर जोड़ देंगे तो आएगा एक सौ पाँच, एक सौ पाँच को अगर हम सात से भाग कर देंगे तो पंद्रह आएगा। तो ऐसे ही आपको सोचना है, समझना है। अट्ठावन नंबर में आपका राइट आंसर बताइए कौन सा सही जवाब हो जाएगा। चलिए अट्ठावन का बच्चों सही आंसर क्या है। यहाँ पर बच्चों किया गया है, ये जो आपके वृत्त के बाहर संख्याएं दी गई, अंक दिए गए हैं, इनको आपस में गुणा कर दिया गया है। तो देखो दो दूनी चार, चार तिया बारह, बारह चौक अड़तालीस, बीच में संख्या लिख दी गई है। तो ऐसे ही आपको इसमें तीसरे वाले वृत्त में कर देना है। तो दो चौके आठ, आठ दूनी सोलह, सोलह तिया अड़तालीस, ऑप्शन नंबर चौथा इसका सही जवाब हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं उनसठ नंबर। अब ये प्रश्न कहता है कि तीन और तीन, पाँच और छः, बीच में उनतालीस लिखा है, कैसे संबंध बनाया गया होगा। उनसठ का बच्चों राइट आंसर है ऑप्शन नंबर, चलिए उनसठ का सही जवाब है आंसर नंबर बी, सैंतीस आपका सही आंसर है। अब ये कैसे बनाया गया है ये भी देख लीजिए। जो आपका छः और पाँच दिया गया है इसको गुणा करके तीन और तीन का गुणा करके जोड़ दिया गया है, यानी जो आपकी ये कोने पर संख्याएं दी गई हैं और ये आपकी दी गई है, इसको गुणा किया गया है। यानी हम कह सकते हैं तीन का तीन से गुणा और पाँच का छः से गुणा, ठीक, पाँच का छः से गुणा करके जोड़ दिया गया है। तो तीन तिया नौ और प्लस छः पंचे तीस, तो तीस और नौ उनतालीस आपका यहाँ लिखा गया। ऐसे आप जो है इसको कर लीजिए। तो चार तिया कितना हो जाएगा बारह, पचम पच्चीस हो जाएगा, तो पच्चीस बारह कितना हो जाएगा, पच्चीस और बारह।
हाँ पच्चीस पचम पच्चीस यहाँ पर होगा भैया, तो ये हो जाएगा पाँच और दो सात और तीन सैंतीस आपका आंसर आएगा। ऑप्शन नंबर सेकंड इसका सही जवाब हो जाएगा। जिन बच्चों ने दूसरा ऑप्शन दिया है उनका सही जवाब है। साठ नंबर क्वेश्चन बच्चों आपका दिया गया है और इसमें सही आंसर क्या है आप लोग बताइएगा। पाँच छः तीन पंद्रह जो है किनारे पर दिए गए हैं, बीच में तिरानवे लिखा है। तो इसमें बच्चों आपका बनाया गया है जो आपकी किनारे पर संख्याएं दी गई हैं इनका गुणा करके जोड़ दिया गया है। तो छः और तीन का गुणा कितना हो जाएगा, छः तिया अट्ठारह और पंद्रह पचे पचहत्तर। तो अगर इसको जोड़ देंगे तो तिरानवे आपका आ जाएगा। अब इसी प्रकार से आप इसमें बना लीजिए छः नवैया चौवन, तो ये चौवन हो जाएगा और सातों पचे पैंतीस आपका यहाँ पर आ जाएगा। अब इनको आप जोड़ दीजिए तो ये हो जाएगा पाँच और चार नौ और पाँच तीन आठ नवासी आपका चौथा ऑप्शन बच्चों सही जवाब हो जाएगा। इकसठ नंबर बच्चों प्रश्न दिया गया है और इसमें सही आंसर क्या हो जाएगा आप लोग बताइएगा। तो इकसठ में बच्चों बनाया गया है, पहले आपका सात और छः जोड़ दिया गया है और पाँच से गुणा कर दिया गया है। तो सात छः और छः जोड़ देंगे, सात छः तेरह और गुणा कर देंगे पाँच से, तो तेरह पचे पैंसठ आपका यहाँ पर लिखा गया है। ऐसे ही तीन और दो का जो है जोड़ कर दीजिए, तीन और दो जोड़ देंगे पाँच और पाँच और चार से गुणा कर देंगे तो आपका आ जाएगा बीस। तो ऐसे ही इसमें भी आपको करना है किससे यहाँ पर जोड़ा जाए जो नौ में गुणा करके पैंतालीस आ जाए। तो चार में हम अगर एक जोड़ देते हैं, यहाँ पर अगर एक लिखा हो तो चार में एक जोड़ देंगे पाँच हो जाएगा और पाँच से नौ में गुणा करेंगे तो पैंतालीस आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर आपका फोर इसका सही जवाब बच्चों हो जाएगा। तो इस वीडियो में इकतीस से लेकर के इकसठ तक के प्रश्नों को हमने सॉल्व करा दिया है और नेक्स्ट वीडियो में जो है शेष प्रश्नों को हल करा देंगे और इस प्रकार से आपका 2023 में आया हुआ mat paper कंप्लीट हो जाएगा। और इसके पहले हमने आज के ही दिन विज्ञान के प्रश्नों को पढ़ा दिया है, तो अगर आपने नहीं देखा है तो उसको भी आप देख लीजिए, इसी पेपर का पार्ट है। और ये जो है आपका तीन वीडियो के माध्यम से mat paper कंप्लीट हो जाएगा और तीन वीडियो में आपका जो है सेट पेपर भी कंप्लीट हो जाएगा, मतलब छः वीडियो आपके बनेंगे एक पेपर में। तो ये सारे वीडियो आपको सीरियल से मिल जाएंगे प्लेलिस्ट में, जो आपकी असली पेपर की प्लेलिस्ट बनी हुई है उसमें आप देखेंगे तो सीरियल से आपको वीडियोज मिल जाएंगे। पहले आपका mat paper का फर्स्ट वीडियो, फिर सेकंड, फिर थर्ड और इसके बाद सेट के आपके जो है चौथा भाग लिखा होगा, फिर आपका पांचवा भाग, फिर छठा भाग, ऐसे आपका भाग टू भाग जो है डिवाइड होगा। आप सभी वीडियो देख लीजिए, पूरा कंप्लीट आपका हो जाएगा। क्योंकि बच्चों समझा करके एक वीडियो में 180 प्रश्न सॉल्व करना आसान नहीं है, आसान भी है तो आप पढ़ नहीं पाएंगे, दो तीन घंटे का वीडियो बनेगा।
तो इससे बेहतर है कि आपके छोटे-छोटे खंडों में जो है डिवाइड करके आप पढ़िए, आसानी से आप हल कर लेंगे। इसके अलावा जब प्रैक्टिस सेट हम डालेंगे तो केवल आंसर बताते हुए चले जाएंगे, तो ऐसे जो है आपका आ, तीन चार वीडियो रहेगा। तो अभी आप जो है इसको सॉल्व कीजिए। नेक्स्ट वीडियो में हम मिलते हैं फिर, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।